दोस्तों मारुती सुज़की एंडिया ने पुछले कुछ समय से सिलेरियो की हैच पैक न्यू जनरेशन मॉडल को मार्किट में लॉंच करने का पहमाना किया था कम्प्री ने अब भारतिय बाजार में इस कार की टेस्टिंग भी शुरुआत कर दी है नेक्स जनरेशन सिलेरियो पहली बार भारतिय सडकों पर टेस्टिंग के दौरान स्पॉर्ट की जा चुकी है अब भारत में इस कार को हम सभी के लिए होली के दौरान फाइनली लॉंच किया जा रहा है वैसे तो दोस्तो भारतिय बाजार में नेक्स जनरेशन आल्टो के भी हौली के दौरान लॉंच करने का फैसला किया गया है क्या पता ये दोनों ही कारे एक साथ मार्केट में लॉंच की जाए तो इस वीडियो के अंदर आज हम जाने के नेक्स जनरेशन मारोतीसुज की सिलेरियो के कुछ स्पेसिफिकेशन तथा मार्केट में आई कीमत के बारे में साथ ही साथ दोस्तो आप सबी को बता देगी भारतिय बाजार में आने वाली नेक्स जनरेशन सिलेरियो हमारे लिए भारत पे पिछले 6 सालों से मार्किट में उपलब्ध है इस सेग्मेंट में लगातर बढ़ रही प्रतिस्तिदी के बावजूर सिलेरियो हर महीने अच्छी खासी सेल को कवर कर जाती है तथा मार्किट में ये दूसरे नंबर की सबसे पहली कार मनी हुई है मार्किट में जैसे की नेक्स जेनरेशन सिलेरियो का इंतजार काफी लंबे समय से आप दोस्तों कर रहे थे मगर फाइनली अब वो वक्त आ चुका है कि जिस कार को आप अपनी घर ले जा पाए जी हाँ, नेक्स जेनरेशन सिलेरियो को हम सबी के लिए होली के दोरान लॉंच किया गया है अपने मौजूदा मॉडल से ये कार थोड़ी बड़ी दिखाई देगी और तथा इस कार में आपको कई स्पेसिविकेशन तथा न्यू एडवांस फीचर्स के साथ मार्केट में ये कार दिखाई देने वाली है साथी साथ आप सबी को बता देकी और न्यू मारूती सिलेरियो हैच पैक सुजुकी के नई जनरेशन हाई टेक प्लैटफॉर्म पर भारत में बेस्ट की गई है जिसमें भारत में आने वाली नेक्स जनरेशन वैगनार से लेकर एस प्रैसुक तक कार शामिल की गई है भारत में 2021 मारूती सिलेरियो नेक्स जनरेशन में बियती स्टाइलिश फंक्शन तथा इसमें आप सबी को काफी अच्छे फैब्रिक द्वारा अपडेट सीट आप्शन देखने को मिलने वाला है तथा नेक्स जनरेशन से लेरियो सुजुकी के स्मार्ट प्ले स्टूडियो इन्फोटेट में सिस्टम से लेकर रियर कैमरे जैसी अन्य एडवांस फीचर्स के साथ मार्केट में दिखाई आप सबी को देने वाली है इंजन तता पावर की बात करें तो भारत में आने वाली मारूती सुजुकी की अपकमिंग न्यू कार से लेरियो नेक्स जनरेशन के अंदर आप सबी को आपका फेर्विर्ट यानी 1.2 लीटर का 3 स्लेंडर नैच्रल ऐसी टर्बो चार्ज पैट्रोल इंजन आप्शन देख अली की जगा मार्किट पे EMT यानी Automatic Transmission का विकल सिलेरियो में देखने को मिलने वाला है मायलेश की बात करें तो दोस्तों कमपनी का दावा है कि भारत में आने वाली नेक्स जनरेशन सिलेरियो का प्रती लीटर में मायलेश करीबन 32 पॉइंट से लेका 34 पॉइंट किलोमेटर प्रती लीटर का हूने वाला है जो कि भारत की सडकों पर काफी अच्छा माना जाता है साथ ही साथ उम्मीदों के साथ ये भी कहा जा रहा है कि भारत में इस कार को CNG Fitted Company Kit Option के साथ भी लाने की योजना बताई जारी है इंटीरियर के बाद करें तो भारतिय बाजार में आने वाली नेक्स जेनरेशन सिलेरियों को काफी अच्छी इंटीरियर के साथ मार्केट में लाँच करने की उम्मीद जताई जारी है कमपणी का रावाए की कार के अंदर आप सभी को वाईलेस 8 इंच का टच स्क्रीन इंफो टेट्मेंट सिस्टम आप्शन को मौईया करवाया गया है जो की लेटेस टेक्नोलजी एंड्रोइट आटो एपल कार प्ले सपोर्ट नेविगेशन सिस्टम वाईस कंट्रोल सिस्टम द्वारा संचालित होता है इसके अलावा इस कार में आप सभी को वाईलेस स्मार्टफोन चार्जिंग की सुविदा भी मिलती है साथी साथ इसकार में आपको PS 2.5 Clear Ear Purification System देखने को मिलता है जो की आपकी अंदर की वाईयो को काफी अच्छा प्यूरिफाई करने वाला है साथी साथ इसकार में आपको 7 इंच का Digital Instrument कलर्ष्टर भी मौया करवाये गया है सकार के अंदर आपको Looting Proof Top Arms तता 3D Sound System जो की हरमन्स की होने वाले Steering Mountain Controls से लेकर Engine Start and Stop बटन यानी Clicks Anti-Lock Breaking System के साथ ये कार मार्किट में दिखाई देने वाली है साथ इसकार में आप सभी को Cruise Controls जैसे अन्य Features को अपडेट करके मार्किट में इसकार को Launch करने का कोशना कर चुकी है उस्तो सेफटी Features की बात करें तो भारत में इसकार को सबसे ज़्यादा खास इसकी सेफटी Features सी बनाने वाली है क्योंकि मार्ती सुजुकी ने अपकी Next Generation Silario के अंदर काफी Advanced Safety Features का प्योग किया है जो कि अब तक भारत में मौझूद महेंगी कारों में आप सभी को देखने को मिलता है भारत में इस कार को 5 Seater Option के साथ ही लाया जाएगा इस कार में दो Front Seat और दो Rear Side Seat Option देखने को मिलते है जो कि 3 Wiping Stability से Less किये गए है जो कि आपकी सुरक्षा को और भी ज़्यादा Hard पना देते है पीछे के बैठे यात्रियों के लिए इस कार में आपको दो Wiping Seat Pelt Option देखने को मिलते है इस कार में आप सभी को EBD के साथ ABS Rear Parking Sensor, Speed Alert System, 360-degree View Camera, IFSO Child Fixed Locking System से लेकर 360-degree View Camera को Dual Adjustable Tone से रखा गया है यानि ये कार आप सभी के लिए काफी Advanced Features दौरा अपडेट की गई है भारत में Next Generation C-Ladio को काफी अच्छे Color Option के साथ भी लाया गया है इस कार में आप सभी को कमटी फिटी Dual Tone Alloy Wheel Option देखने को मिलते है जो कि इस कार को और भी ज़्यादा भार से स्टैलिश बनाते है साथी साथ इस कार में Dual Tone Color Option के साथ साथ इस कार के अंदर आपको Inside Bigs Option देखने को मिलता है जो कि इस कार को काफी अच्छी सिफ्टी परदान करता है तता इस कार के अंदर आप सभी को 70% तक Stainless Steel दौरा तयार करके Market पे डिजाइन किया गया है Global Ranking के तहट Next Generation Silario को Market में 5K rating प्रोवाइड की गई है यानि ये कार अंदर से तो जितनी खुबसूरत है तता भार से भी उतनी ही मजबूत होने वाली है Launching तता कीमत की बात करें दोस्तों जो की इस वीडियो का मैटफोन पार्ट आप सभी के लिए होने वाला है इस कार की यानि Next Generation Silario की कीमत मार्केट में 3 लाक रुपे से लेकर 5 लाक रुपे के अंतरगत निश्ची तैक की गई है इस कार के अंदर आप सभी को Resible Price Range पे Turbo Charge Unit Engine Option के साथी साथ काफी Advanced Features भी देखने को मिल सकते है इस कार में साथी साथ CNG Vical Kit Option के साथ इस कार को मार्केट में लांच करने का पैमाना दिया गया है लांचिंग के बात करें तो भारत में इस कार को हूली के दोरान फाइनली लांच किया जा सकता है इस कार की Pre-Booking Official Website पे स्टार्ट कर दी गई है यानि दोस्तों अब आप Next Generation Silario को घर बैटे अपने लिए असान से बुक कर सकते है तो सिंपली दोस्तों इस कार को अगर अब सबसे पहले घ्राग पन की आपने लिए बुक करना चाते है तो कमेंट बॉक्स में जाइए अपना नाम ताता सीटी का नाम लिए कमेंट करिए वीडियो पसना है तो बिना लाइक करें बिल्कुल मजेगा मिलेगे दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में धन्लेवाद गुराको रेपोर्टादो अफ्रेंट अजया हुआए पलेगोर्टा जाइए घवाद झाल जाता करो लिए ट्रॉटार्ट हुआए प्रॉट्टार्टस तो चाहिए झालवाद बार फौरी कोर्त